दोस्तो हिंदू पंचांग के अनुसार महा शिवरात्री का त्योहार हर साल फागुन माह के किष्ण पक्ष की चतुरती तिथी को मनाये जाता है। दोस्तो महा शिवरात्री के पावन पर उपर भगवान शिव की कृपा पाने के लिए विदी विधान के साथ पूजा अर्चना की जाती है। इस वार महा शिवरात्री का त्योहार आठ मार्श दोहजार चौवीज को है। मनता है कि महा शिवरात्री के पहले अंगर किसी को सपने में अगर भगवान शिवर से जुड़िय खास चीजें दिखाई दिए तो यह बहुत ही शुब होती है। दूस्तों कौन सी हैं वी चीजे जो आप अगर शिवरात्री या शिवरात्री से पूर्व देखती हैं तो यह अत्यांत ही शुब संकेत लेकर आती हैं आपके भविश्य के लिए, आपके जीवन के लिए, आपके घर परिवार के लिए हेलो दोस्तो मैं DRX अंतो सिंग अपने YouTube चैनल पर आप सभी लोगों का स्वागत करता हूँ भगवान शिव जब मनुष्य पर प्रसंद होते हैं तो वे मनुष्य के जीवन में रोश्नी भर देती हैं, वे मनुष्य के जीवन में खुशहाली के रंग भर देती हैं परन्तो भगवान शिव के प्रसंद होने से पहले ये प्रकरती मनुष्य को ये संकेत देती हैं जिने समझकर मनुष्य है समझ सकता है कि भगवान शिव उस पर प्रसंद है दोस्तो वीडियो शुरू करने से पहले कमेंट में एक वार सच्चे मन से हर हर महादेव जैसरी राम अवश्य लिख दीजिए तो दोस्तो कौन से होते हैं वे शुपन कौन से हैं वे शुब संकेत जब भगवान शुब अपनी करपा होने से पूर्व मनुश्य को देते हैं दोस्तो शुपन सास्तर के अनुसार अगर महाशिवरात्री के त्योहार से पहले सपने में आप खुद को घर के पास बने किसी शिव मंदिर में शिवलिंग का अविशेक करते हुए दिखाई देती हैं तो यह अत्यंत ही शुब संकेत माना जाता है। दोस्तो भगवान शिव के गण, भगवान शिव की शक्तियां जो की भगवान शिव की सेवा में सदैव ही लगी रहती है। वे महाशिवरात्री वाले दिन या महाशिवरात्री से पूर्व में ही इस प्रत्वी लोग पर विचरण करने लगती है भगवान शिव की सेवा के ल कट के किसी शिव मंदिर में अविशेक करते हुए देखता है तो यह उन शक्तियों के द्वारा भगवान भोले नाथ के द्वारा उस व्यक्ति को यह संकेत होता है कि महादेव की किरपा उस व्यक्ति पर होने वाली है और शीग्र ही उसकी सभी प्रकार की परेशानिया दूर ह जाएंगे उसके परिवार के उपर भगवान शिव कृपा करने वाले हैं दोस्तों अगर फागुन माहा की शिवरात्री से पहले सपने में बेल पत्र दिखाई दे तो फिर सपने में बेल पत्र के पेड़ से संबंदे तो कोई भी सपना अगर आपको दिखाई देता है तो यह वे शुब संकेत है यह इस वात की और इशारा करता है कि भगवान शिब आपके उपर महरवान होने वाले हैं और शेक्री ही वे आपके समस्त प्रकार के कस्टों को हर लेंगे दोस्तों भगवान भोले नात की करपा से मनुष्य क्या प्राप्त नहीं कर सकता वो जरासी मेहनत पर अत्यधिक प्राप्त कर सकता है दोस्तों भगवान भोले नात की करपा से ही व्यक्ति जब अपनी मुसीवतों को पार करने वाला होता है तब यह प्रकरती उस व्यक्ति को यह संकेत देती है उसे सपने में बेल पत्र से जुड़े हुए सपन दिखाई देने लगते हैं शिवरात्री के आसपास दोस्तों जब मनुष्य को ऐसा दिखाई देने लगे तो समझ लीजिए कि भगवान शिव का उस पर कृपा होने वाली है दोस्तों बिलुपत्र भगवा भगवान शिव को एक और चीज बड़ी प्रिये है और वह है रुद्राक्ष दोस्तों जिस प्रकार भगवान शिव को बेल पत्र प्रिये है उसी प्रकार रुद्राक्ष प्रिये है आपने भगवान शिव के भक्तों को रुद्राक्ष धार्ण किये हुए अवश्य देखा सबस Families操ण और वगवान शेपर रूद्राक्ष चढ़ाते हुए वी देखा होगा दूस्तों रुद्राक्ष सिव को अत्यप्रीय है रूद्राक्ष को सिव का अवतार माना गया है ऐसे में अगर महाशिवरात्री के पहले किसी व्यक्ति के सपने में रूद्राक्ष दिखाई देता है अत्वा उस दिन महाशिवरात्री वाले दिन उस व्यक्ति को कहीं से रूद्राक्ष स्वत्य प्राप्त होता है सुत्यकार्थ है कि या तो उसे मिल जाए अत्वा उसे कोई अपनी इच्छा से दे दे तो यह अत्यंत ही शुब संकेत है ऐसा माना जाता है कि अगर किसी व्यक्ति को रुद्राक्ष प्राप्त होता है चाहे हुए सपने में अत्वा हकीकत में या सपने में उसे दोस्तो भगवान शिवकी करपा से उस व्यक्ति के अब्यपार फलने फूलने लगेगा उस व्यक्ति के उपर जो भी मुसीवत थी जो भी अरचने उसके कार्यों में आ रही थी वे अरचने समाप तो हो जाएंगे दोस्तो उस मनुष्य के कार्य अभी तक जो होते होते पड़ जाता था अब बे सारे विगन हट जाएंगे भगवान शिवकी करपा से उस व्यक्ति का कार्य सो चारू रूप से होने लगेगा दोस्तो मैं इस प्रकार का सपना देखने का अर्थ होता है कि जीवन में चल रही समस्त प्रकार के समस्याओं का अंत होने वाला है ग्र शिवलिंग दिखाई देता है वैसे दोस्तो इस दिन शिवलिंग दिखना कोई छोटी बात नहीं है क्योंकि महाशिवरात्री के दिन शिवलिंग का दिखना वह भी काले रंग का शिवलिंग अगरा आप अपने सपने में देखती है तो यह अत्यंत ही शुब संकेत माना जा उस नौकरी में आपको शेगर ही बड़ा मुनाफ़ा होगा दोस्तो अत्वा आपकी नौकरी में आपको तरक्की होगी दोस्तो भगवान शिव की कृपा से आपके ब्यापार में आपकी नौकरी में आपके रोजगार में जो भी संकट आ रहे थे जो भी बिगन आ रहे थी वे सबी समाप्त हो जाएंगे और भगवान शिव की कृपा से आपको बहुत अच्छा मुनाफ़ा प्राप्त होगा दोस्तों महाशिवरात्री के पहले अगर सपने में आप भगवान शिव के साथ माता पार्वती और भगवान गडेश समयत भोले नात के अन्य गण एवं रुग के पुत्र कार्तिकिय अभी अगर आपको दिखाई देते हैं अत्वा महादेव का परिवार आपको दिखाई देता है तो इसका अर्थ है कि आपके ऊपर भगवान शिव और माता पार्वती दोरों का ही आशिरवाद प्राप्त होने वाला है दोस्तों आप भगवान शिव माता पार्वती का आशिरवाद सीगर ही प्राप्त करेंगे माता पार्वती और भगवान शिव के आशिरवाद से आपके घर में परिवार में सुख सम्रद्धी और दामपत्य जीवन में खुशियों का आगमन होने लगेगा दोस्तों आपके जीवन में चल रही समस्त प्रकार की परेशानिया समाप्त हो जाएंगे क्योंकि माता पारवती वे मा है और कोई भी मा अपने पुत्रों को कस्ट में नहीं देख सकती और आप यह भी समझ लीजिए कि माता आप पर प्रसन है और भूलेनात आप पर प्रसन है इसलिए अब आपके जीवन में सभी प्रकार के कस्ट समाप्त हो जाएंगे उनकी करपा से ही आपको यह शुब संकेत दिखाया गया है जो आपके लिए एक ज्योती है एक आशा की ज्योती है कि अब आप परेशान मत हो जितने कस्ट आपको भोगने थे वह भोग लिए अब वे सभी कस्ट समाप्त हो जाएंगे अब खुशियों के दिन आने वाले हैं यानि कि अब आपका गोल्डन पीरिड आने वाला है दोस्तो अगर आपको स्वपन में नाग देवता की दर्शन होते हैं यानि कि वे नाग देवता जो भगवान शिव के आवूशन है जो भगवान शिव के गले में रहते हैं जो भगवान की सेवा में सत्त पर रहते हैं हमेशा वे नाग देवता अगर आपको अपने स्वपन में दिखाई देते हैं तो यह आपके लिए कोई मामूली सवपन नहीं है क्योंकि इस सवपन का अरंत्य है कि आपके जीवन में शीगर ही धना आगमन होने वाला है धनलाव होने वाला है दोस्तो के उस दीवे शुप संकेत जोग अगे आपको मिलते हैं तो आपके साथ बहुत ही अच्छा होने वाला है अब आग्या दीजिए दोस्तों आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो पर पैसे लाइक कीजिए शेर कीजिए कमेंट में जैस्ट्री राम हरार मादे वावश्य लिखिए साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्र कीजिए धन्यवाद